इस समय हमें डबल मार पड़ रही है कि हमारी जो अपनी रिविन्यु है वो उसमें भी कमी आ रही है जस्ट पिकॉज अफ करोना उनको दिसंबर तक की पेमेंट जो हमारे पाट से होती थी वो हम आप अगणों के साथ बात करें हवा में तो कोई भी कुछ भी बोल सकता है मैं भी कुछ भी कह सकती हूँ अगर आप कह रहे हैं हमने पैसा नहीं दिया तो आप सरकारी रिकॉर्ड दीजे कि हमने पैसा नहीं दिया जद्दो जहेत तो शुरू से चल रही है और धीरे धीरे करके यह हमारा अमाउंट इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि हमारी सिच्वेशन इतने टाइट हो गई है इस समय आपने देखा करोना के चलते जो हमारे अपने फंड्स भी थे वो भी उसमें भी कटाती आई जब आपके पास सफिशन फंड नहीं होगा अब आपने वो शौचाले बनाए तो उसमें करमचारी चाहिए करमचारी चाहिए तो आपको उसे तंखा भी देनी पड़ेगी वो तंखा देने के लिए अगया आपको फंड चाहिए तो जब आप समझें 30-35% तक भी वो फंड हमें नहीं दे रहे तो ऐसे में आप कैसे किसी घर नी चलता भी ना पैसे के कार्परेशन कैसे चलेगी हम आद निर्बर हैं अपने बल पे हम काफी जो हमारे अपने फंड से हम कोशिश करते हैं कि हम जितना मैक्सिमम आपड़ दे पाएं एंजी उसको हमने बुलाया उसमें टाइलेट को हैंडल करने के लिए हम प्रयासरत हैं बड़ लेकिन कब तक जो हमारा राइट है वो तो हमें मिलना चाहिए देखिए हमने आपको जो दिखा दिया है राइटिंग में दिया है 11 करोड देल सपोस्टो गिप हमारे इस मेहड में उनको देना था और वो पैसा उन्होंने हमें दिया नहीं उसके अलावा हम पे अरोप लगा रहे हैं कि हमने नहीं दिया ओन रिकॉर्ड हमने उनको दिसंबर तक की पेमेंट जो हमारे पार्ट से होती थी वो हम अलरड़ी कर चुके हैं तो कुछ भी कह देने से वो अगर कुछ भी ऐसा कह रहे हैं तो उनको बोलो कि आप आंकड़ों के साथ बात करें हवा में तो कोई भी कुछ भी बोल सकता है मैं भी कुछ भी कह सकती हूँ लेकिन उस बात की सत्यता तब स्ताफित होती है जब आप उसके लिए रिकॉर्ड जो सरकारी रिकॉर्ड दीजिए कि आगर आप कह रहे हैं हमने पैसा नहीं दिया तो आप सरकारी रिकॉर्ड दीजिए कि हमने पैसा नहीं दिया हम आपको सरकारी रिकॉर्ड दे रहें कि हमने पैसा दिया है